एक गुबारे वाला गुबारे बेचकर जीवन यापन करता था बच्चों को लुभाने के लिए वे तरह तरह के गुबारे रखता लाल, पीले, हरे, नीले और जब कभी उसे लगता कि विक्री कम हो रही है वे जट से गुबारा हवा में छोड़ देता जिसे उड़ता देखकर बच्चे खुश हो जाते और गुबारे खरीदने के लिए पहुँच जाते इसी तरह एक दिन वे मेले में गुबारे बेच रहा था और बिक्री बढ़ाने के लिए बीच-बीच में गुबारे उड़ा रहा था पास ही खड़ा एक छोटा बच्चा ये सब बड़ी जिग्यासा के साथ देख रहा था इस बार जैसे ही गुबारे वाले ने एक सफेद गुबारा उड़ाया वे तुरंत उसके पास पहुँचा और मासूमियत से बोला अगर आप ये कालव गुबारा छोड़ेंगे तो क्या वो भी उपर जाएगा गुबारे वाले ने थोड़े अचनरश के साथ उसे देखा और बोला हाँ बिल्कुल जाएगा बेटे गुबारे का उपर जाना इस बात पर नहीं निर्भर करता है कि वो किस रंग का है बलकि इस पर निर्भर करता है कि उसके अंदर क्या है इसी तरहां जब हम अपनी प्राकरतिक बुद्ध्यों का स्वम मुल्यांकन कर लें तो बेठे रहने से कुछ नहीं मिलेगा जैसा कि हमने शुरू में लर्निंग आउटकम्स के परीच में जाना प्रकरती और पोशण दोनों साथ पनपते हैं तो अपनी मल्टीबल इंटेलिजेंस को प्रोथसाहित कर आगे भढ़ने की जिम्मेदारी सिर्फ हमारी है अन्य संगी साथी तो इसमें केवल हमारी साहिता कर सकते हैं शेय लेने के लिए हमें स्व्यम श्रम करना पड़ेगा इसी से जुड़ा है एक और स्व्यम मुल्यांकन लर्निंग स्टाइल्स या हमारी निजी सीखने की शैलियन घबराईये नहीं इस बार केवल नौ स्थितियां आपके सामने प्रस्तुत की जाएंगी और ये थोड़ी अलग प्रकार की प्रैक्टिकल यानि व्यवहारिक स्थितियां होंगी जिनका आप कई बार यथार्थ में सामना करते होंगे हर स्थिति को समझने के बाद तीन विकल वी, ए और के आपको दिये जाएंगे स्थिति के अनुरूप और अपनी निजी चुनाव के मुताबिक आप इन में से साथ प्रकार से जवाब दे सकते हैं आप रिस्पॉंस शीट के लर्निंग स्टाइल्स वाले अनुभाग में देखेंगे कि प्रश्णों की शंखला 73 से 81 तक है हर बॉक्स या चौकट में तीन विकल वी, ए और के दिये गए हैं तथा अपना उत्तर देने के लिए गोलाकार उधारन के लिए हम आपके सामने एक सैंपल दिखा रहे हैं केवल एक वी, ए, के जो भी सही लगे दूसरा कोई भी दो जैसे वी और ए या वी और के या ए और के क्योंकि हो सकता है कि परिभाशित स्थिति में आपकी प्रतिक्रिया दो तरह से होती है तीनों वी भी, ए भी, और के भी जब आप तीनों विकल्पों का इस्तमाल करते हैं ध्यान रहे कि आपको सभी स्थितियों का सामना करना ही है और सब नौ प्रश्णों का जवाब देना है पहले की तरह रेस्पॉंस शीट में लर्निंग स्टाइल्स वाले अनुभाग या सेक्शन में अपनी पसंद पर अपना चिनानकन करें गोलाकार को भर कर सोच समझ कर भरें एक बार चिनानकर या निशान लगाने के बाद काठपीट या रद करने की अनुमती नहीं है हर प्रश्ण के लिए आपको 45 सेकंड का समय दिया जाएगा और स्वयम मुल्यांकन लर्णिंग स्टाइल्स प्रशनावली 6 मिन्टों में पूरी हो जाएगी इसके उपरांत आपको जोड लगाकर गिंती करनी है वी, ए और के की इसे भेतर समझने के लिए हम नमूने के लिए एक रिस्पॉंस शीट लेते हैं जो कुछ इस तरह भरी गई है अब हम पहले वी का जोड करेंगे जिनका चिन्हानकन को ऐसे है 73, 74, 75, 77 और 81 अथवा जोड हुआ 5 जिसे हम निर्धारित जगाए पर लिखेंगे इसी प्रकार ए का जोड करेंगे 74, 76, 77, 78, 80 और 81 यानि जोड हुआ 6 इसे भी निर्धारित स्थान पर लिखेंगे के की गिंती करेंगे 75, 76, 77 और 79 यानि 4 बार जो उप्योग स्थाल पर लिखेंगे तो हमारे जोड हुए V is equal to 5, A is equal to 6 और K is equal to 4 अब पहले की तरहां लेकिन ज्यादा आसान आपका विक्ट्री स्टैंड प्रस्तुत है और आप इन्हे करम के मुताबिक प्रथम दुतिये और थृतिये पर दे सकते हैं हमारे उद्धारन में श्रिणी बद प्रथम A is equal to 6 दुतिये V is equal to 5 और तृतिये K is equal to 4 हो सकता है आपके case में कोई draw यानि बराबरी भी हो अब स्थिति और उससे जोड़े विकल्प कैसे होंगे उससे भी आपको परिच्चित करा दे हम नौ स्थितियों में से पहली ही आपके सामने रखते हैं क्योंकि कोई रहस्य वाली बात नहीं है कई बार शब्द विन्यास या वर्तनी या स्पेलिंग करते समय थोड़ी मानसिक गड़वड़ी हो जाती है और ऐसी स्थिति में उसका समाधान करने के लिए हम इन में से कोई एक या दो या तीन युक्तियों का सहारा लेते हैं इसके लिए हम शब्द लेते हैं इंडिपेंडेंट आई एन डी इ पी एन डी इन टी तो जैसे हम पहले समझा चुके हैं आपके समक्ष हम ये तीन विकल्प दे रहे हैं वी मैं शब्द देखने की कोशिश करता हो अब आप या तो डिक्षनरी का प्रियोग करेंगे या उसके अभाव में अपने मानसिक पटल पर जोड देंगे कि वे शब्द कैसा दिखता है वर्णों के क्रमनुसार इधर शायद आपको ध्यान आ जाएगा कि शब्द में सारे स्वर या वावल केवल ई है तो दूसरी तरकीम हो सकती है उच्चारन या फोनेटिक्स को इस्तमाल करना तो हम शब्द को मानसिक आधार पर टुकडे करेंगे और शायद स्पेलिंग सही हो जाए के मैं विभिन शब्द विकल्प लिखता हूँ यहां आप अलग-अलग धंग से शब्द को लिख कर देखेंगे और जो उचित लगे उसे माननेता दे देंगे आम तोर पर हम यही युक्तियां इस्तमाल करते हैं आपको पूरी स्वतंतरता है कि आप इन में से किसी एक या कोई भी दो या फिर तीनों का चैन कर अपना उत्तर रिस्पॉंस शीट में निशानवद करें इसी तरह सारी नौस्थितियां आपके सामने पेश की जाएंगी याद रहे कि यह सेल्फ असेस्मेंट या स्वयम मुल्यांकन बुनियादी तौर पर केवल गुणात्मक है तता मात्रात्मक नहीं है यह केवल आपका ध्यान हमारी निजी सीखने की शेलियों के तरफ किंद्रित करने के लिए एक आनुभेविक या अनुभव जने जाच है इसके बाद हम आपको सीखने की शेलियों से परीचित कराएंगे आशा है आपको यह प्रक्रिया पूरी तरह से समझ आ गई होगी अपनी शेलियों के मुताबिक अब हमारा ट्राफिक सिगनल प्रस्तुत है याद रहे कि इस समय वो लाल रंग दर्शा रहा है अगर प्रशनावली से संबंधित आप किसी भी मामले में बिल्कुल स्पष्ठ होना चाहते हैं तो अपने फैसिलिटेटर या इस्वम मुल्यांकन के जिम्मिदार प्रभारी से तुरंत पूछे अगर सब स्पष्ठ हैं तो हरी बत्ती दिखाते ही या स्वम मुल्यांकन शुरू हो जाएगा ध्यान रहे कि बीच में किसी प्रकार की रोक टोक, आपसी वारतालाब, शोर शराबा, अथ्वा अशान्ती और उपद्रव की अनुमती नहीं है धन्यवाद